हेलो फ्रेंज गूड यूणिंग एंड वेल्कम टू माई चैनल स्पेडिंग जान एक बार फिर से आजीरू दोस्तों आप लोगों के लिए लेकर आज करेंट अफेर आज हम बात करेंगे जोदपूर इंटरनेशनल एक्सपो के बारे में उसके बाद में हम बढ़ेंगे नील जरूर दोस्तों, यह जो वीडियो है सारे RPSC के एक जाम को चार गेट करके बनाया गया है दोस्तों, चलिये सीधा बात करते हैं जोदपूर में इंटरनेशनल एक्स्पो कब से कब हУआ है planet जोद पूर में इंटरनेशनल एक्सपो कब से कब हुआ है то यह हुआ नहीं दोस् से कब वोगा दोस्तोर है इस पीस से 22 मार्च में यह है कि तस्तावित है मुख्यमंत्री ची ने गोशना किए है कि मार्च के अंदर इंडस्ट्री को बड़ावा देने के लिए जोदपूर में EPCH EPCH क्या होता दोस्तों तो आपका EPCH क्या होता दोस्तों EPCH stands for Export Promotion Council for Handicraft ठीक है Handicraft उद्योग के promotion के लिए काउंसिल है एक्सपोर्ट करने के लिए ठीक है दोस्तों इसका जोदपूर में एक जैपूर के अंदर इसके कार्यल है दोस्तों ठीक है तो जो एक बोरनाडा ओद्योगी क्षेतर का जो कार्यल है वहाँ पे इसकी जो है वो एक्सपो की मीटिंग होगी और प्रमोट करने के लिए राश्तान ओद्योगी विकास को विस्वपटल पर और उन्चाहि देने के लिए रखा गए है दोस्तों अगे बात करते हैं नीलकंट बायो-डाइवर फोरेस्ट नीलकंट बायो-डायवर्स फोरेस्ट वय खान भागरी इको पार्क यह नाम आये है न्यूज में तो आप याद रखिए यह दोनों कहां पे हैं यह दोनों ही यह हैं आपके दोस्ता में हैं दोस्तों कहां पे दोस्ता में हैं तो तीन क्रोड रुपए जो है डेड़ डेड़ क्रोड रुपए की वित्यश्वेकरती इनको मुख्यमंत्री जी ने दी है इनको बेसिकली 2022-23 का आपका जो बज़ट था न उसमें प्रत्य एक जिले के अंदर दो दो चेत्र ऐसे होंगे जिनको पर्य Dartmouth के नजरिये से्ट लिए दोसा के अंदर यह दोजेश्वेश्प separate हैं इनको डैवलप करेंगे दोस्तों दोस्ता और किस किस चीज के लिए famous है तो दोस्ता आपको पता है दोस्ता किस चीज के लिए famous है दोस्ता आपका एक तो डोलची होली के लिए famous है किस के लिए famous है एक एक दोस्ता जो है डोलची होली के लिए famous है दोस्तो और दोस्ता किस के लिए famous है तो और दोस्ता आपके कि चांद बावडी के लिए फेमसे किसके लिए कि चांद बावडी कहां पे है चांद बावडी आपकी आभा नेरी गाउं में है कहां पे आभा नेरी चांद बावडी आपके आभा नेरी गाउं में है दोस्तों ठीक है यहां पे आभा नेरी महुत सो भी मनाया जाता है दो दिन का ठीक है यह जो बावडी है लगबग जमीन के अंदर अल्मोस्ट बीस मीटर के आसपास की है और तेरा मंजिल की बावडी है इसके अंदर अल्मोस्ट एक हजार के आसपास संकीन सीडियां है ठीक है चांद बावडी आभा नेरी और आभा नेरी तो गाउं है और बांदी कुई के अंदर है दोस्ता में बांदी कुई तैसिल के यह है दोस्तों चीक है यहीं पे दोस्तों आपका क्या है हरसद माता का मंदिर है किसका हरसद माता मंदिर ये भी कहां पे हैं ये भी आभा नेरी आभा नेरी तो इसको अभी बोलते हैं एक्चुलिम इसका नाम जो था आभा नगरी था आभा मतलब साइनिंग चमकता हुआ चमकदार नगरी ठीक है तो चांद बावडी और हर्सद माता मंदिर के लिए फेमस है दोस्तो और यहीं पे आपका मेंदी पुरबाला जी का मंदिर भी है दोस्तो तो यह दोसा से इतना important fact है याद रखियेगा दोस्तो ठीक है साथवी आठवी सतावदी का बना हुआ है दोस्तो इस मंदिर पे मैमूद गजनवी ने अटैक भी किया था इसको मतलब चिन भिन तोड़ा वड़ा भी था इसको मुगलों ने भी इसको तोड़ा था चलिए आगे बात करते हैं राष्टे मसाला बिजनेस मीट राष्टे मसाल पूरल में यह हुई है ठीक है इसका उद्गाटन किसने किया था तो आपके ओम बिर्ला जी हैं लोकसबाद्यक्स उन्होंने इसका उद्गाटन किया था दोस्तों ठीक है चलिए और दोस्तों राजस्तान आस्सोसियेशन ऑप स्पाइसेज के द्वारा इसका मीटिंग जो टॉपिक पे दोस्तो सरिस्का के अंदर भालूओं को लाने की अनुमती गौवर्मेंट को मिल चुकी है दोस्तो ठीक है सरिस्का किसके लिए फेमस है सरिस्का वैसे तो टाइगर रिजर्व के रूप में वेवस है टाइगर रिजर्व कब बना था टाइगर रिजर्व यह 1978 में टाइगर रिजर्व बना था यह आपका सेकिंड टाइगर रिजर्व था सेकिंड ठीक है पहले टाइगर रिजर्व कौन सा था तो पहले आपका रन थंबोर वाला था रन थंबोर वाला 1973 में बना था दोस्तो ठीक है बना तो काफी पहले से था बट टाइगर रिजर्व उसको डिकलेर 1973 में किया था लाइकवाइज ये भी आपका 1978 में टाइगर इजर डिकलेर वा था, 1982 में इसको राष्ट्य उध्यान भी गोशित कर दिया था, ये भी आपका राष्ट्य उध्यान है, वर्तमान में दोस्तों आपका यहां पे कितने राष्ट्य उध्यान है, तो राजस्तान में वर्तमान में पांच राष्ट्य उद्यान है कितने दोस्तों पांच राष्ट्य उद्यान है कौन कौन से हैं पांच तो आपका सबसे पहला राष्ट्य उद्यान रण थम्बोर कौन सा दोस्तों सबसे पहला उद्यान कांसा है तो सबसे पहला है आपका रण थम्बोर दोस्तों रण तंभोर यह लगवग आपका 1980 में बना था लगवग क्या है 1980 में राष्टे उध्यान बना था ठीक है इसके बाद दोस्तों आपका कौन सा आता है दूसरा तो दूसरा आता है केवला देव यह आपका 81 में बना था केवलादीव आपका रामसर साइट है ठीके दोस्तो और इसको दोस्तो यूनेस्को में भी जो सरक्षित उसमें है चेतर में लिया गया गया है यूनेस्को दोस्तो कब यूनेस्कों ने लिया था 1985 में कब लिया था 1985 में दोस्तों तीसरा आपके यहां पे कौनसा है तो तीसरा आपका जो अभी हम पड़ रहे हैं सरिस्का है चोथा कौनसा है आपका वो आपका है मुरू ज्यान जैसलमेर और पांचवा कौन सा है आपका तो पांचवा है आपका मुकंद्रा हिल्स कौन सा मुकंद्रा हिल्स तो याद होगे दोस्तों पहला रन्थंबोर, केवला देव, सरिस्का मरू द्यान और मुकंद्रा हिल्स मुकंद्रा हिल्स किसके लिए फेमस है तो Mukundra Hills आपको पता होगा हिरामन तोते के लिए famous है, हिरामन तोते के लिए famous है Mukundra Hills तो ये भी कोशिन कभी- पे एक सरवे हुआ था All India Survey 2020-2021 में वहा था किसने करवाया था तो 6th मंत्रा लेने करवाया था किसने करवाया था दोस्तो आपके प्राइवेट है नीजी टोटल आपके कितने है 92 है तो इसमें राजिस्तान जो है पहले नमबर पर है दोस्तों और अगर colleges की बात करें तो colleges में आपका देश के अंदर सबसे पहले नमबर पर है वो आपका Bangalore Urban कौनसा Bangalore Urban दोस्तों थीक है Bangalore हुआ करता था और उसका राम अभी पेंगलूरू है जैपूर जो है वो कौनसा है दोस्तो दूसरे नंबर पर आता है जैपूर दूसरे नंबर पर आता है कितनी six seventy college है शीकर जो है वो ten नंबर पर आता तो top ten के अंदर college is again विस्तीक डाले में तो राष्टान पहले और सीख कर आता है आपका 10th नंबर पर दोस्तो पहले नंबर पर कौन है तो पहले नंबर आपका बैंगलोर है दोस्तो चलिए तो दोस्तो यह था आज का मेरी तरफ से करेंट अफेर मिलते हैं कल फिर करेंट के साथ कल के और तब तक के लिए गुड नाइट और प्लीज वीड झाल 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